मैं doctor Baleshwar Prasad Lok smart channel से तरोताजा ब्रेकिंग न्यूज के साथ आइए देखिए ब्रेकिंग न्यूज।
बिहार का ऐसा गांव जहां रावण को सात दिन और जिंदा रहने की मिलती है मोहलत, आज होगा पुतला दहन, जाने क्या है तैयारी। बिहार के बक्सर के एक गांव में आज रावण का पुतला दहन किया जाना है। इसको लेकर पूरी तैयारी हो चुकी है। दरअसल यह एक ऐसा गांव है जहां रावण को सात दिन और जिंदा रहने की मोहलत मिलती है। सदियों से चली आ रही परंपरा के अनुसार विजयादशमी से पाँच दिन बाद शरद पूर्णिमा को यहाँ रावण वध होता है। असत्य पर सत्य एवं बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक विजयदशमी के दिन ही पूरे देश भर में रावण का पुतला जलाया जाता है। लेकिन जिले के इटाढ़ी प्रखंड अंतर्गत कुकड़ा गांव में रावण को सात दिन और जिंदा रहने का मोहलत मिल जाती है। सदियों से चली आ रही परंपरा के अनुसार विजयदशमी से पाँच दिन बाद शरद पूर्णिमा को यहाँ रावण वध होता है। इस संबंध में चुनमुन चौबे ने बताया कि इस साल चंद्र ग्रहण होने के कारण रावण वध नहीं हुआ। यह काम सोमवार को होगा, इस दिन भी नहीं होता वध। उन्होंने बताया कि जिस दिन रविवार व मंगलवार को शरद पूर्णिमा पड़ती है, उस दिन भी रावण का वध कार्यक्रम नहीं होता है। बता दें कि सदियों पुरानी परंपरा का निर्वहन आज भी यहाँ के ग्रामीण बड़े उत्साह एवं उमंग के साथ करते हैं। गांव के प्रेमचंद व्यास ने बताया कि यहाँ की रामलीला की प्रस्तुति भी निराली है। गांव में नवरात्रि की पहली तिथि से रामलीला का शुभारंभ होता है। देश भर में रामलीला के अभिनय का प्रदर्शन भगवान श्री राम के जन्मोत्सव से होता है। यहाँ पहली नवरात्रि को प्रभु श्री राम के वन गमन के साथ इसका शुभारंभ किया जाता है। लंबे समय से चली आ रही परंपरा भरत बारी व रामाशीष सिंह बताते हैं कि गांव के बड़े बुजुर्गों का कहना है कि गांव में सदियों से परंपरा चली आ रही है। अपने दादा पर दादा से भी उन्होंने शरद पूर्णिमा के बाद रावण वध का आयोजन होते सुना है। पुरुषों से विरासत में मिली इस परंपरा को आज भी पूरे उत्साह के साथ यहाँ के ग्रामीणों द्वारा किया जाता है। रावण वध कार्यक्रम देखने के लिए दूर दराज से लोग आते हैं तथा मेला का भी आनंद लेते हैं।